Hello everyone, welcome to my channel and today I am going to teach you about the maintaining reserve. Okay? तो मेंटेनिंग Reserve क्या है, क्यों ज़रूरी है, वो चीज़ हम लोग इसे पढ़ेंगे। तो आप स्क्रीन में देख सकते हो कि बैंक जो, जो भी फंड आता है ना, वो बैंक एक Reserve के रूप में भी रखता है, जस्ट because वो एक लीगल रिक्वायरमेंट होता है करने का, ठीक है। तो यहाँ पे मैनेजर को, मैनेजर यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होता है कि हम लोग कितना एडिक्वेट लेवल ऑफ Reserve रखें, सो that the, uh, जो भी फाइनेंशियल पोजीशन या, uh, फाइनेंशियल हेल्थ कंडीशन जो बैंक का होता है वो कभी भी डाउन ना हो, ठीक है। तो स-, यहाँ पे वो, uh, बैंक मैनेजर क्या करते हैं, दो जगह पे अपने Reserve को रखते हैं। एक तो हो गया कि आप स्क्रीन में देख सकते हो cash held in bank vault and with the central bank, ठीक है। जो बहुत ज़्यादा अगर मनी है, ज़्यादा कैश है, तो वो क्या सेंट्रल बैंक में रख देंगे एज ए Reserve, और ठीक ठाक लाइक डेली, uh, रिक्वायरमेंट के लिए वो अपने बैंक में ही रखेंगे। तो यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो कि typically the central bank regulation require business financial institution to hold reserve in support. Support के लिए, अ, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, as it is regulated by the central bank. Central bank ने बोला है कि हर बैंक को एक मेंटेनिंग Reserve करना बहुत ज़रूरी है, अपने Reserve को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो एक प्राइमरी Reserve भी आता है और सेकेंडरी Reserve होता है, ठीक है। तो प्राइमरी Reserve कहने का मतलब होता है कि cash held in bank vault and with the central bank, दो जगह होता है। और सेकेंडरी Reserve कहने का मतलब होता है the additional reserve that bank held in excess to formal regulation requirement, ठीक है। जो नॉर्मली रिक्वायरमेंट होता है डे टू डे वाला, उसके लिए सेकेंडरी Reserve रखना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद bank prefer holding less cash because holding more cash involve opportunity cost. It means that the idle cash has no interest, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ज़्यादा कैश रख के क्या फ़ायदा बैंक को, है कि नहीं। अगर ज़्यादा आप कैश रखोगे तो कोई फ़ायदा ही नहीं है, आप आइडल कैश रख रहे हो जहाँ पे आपको कोई इंटरेस्ट ही नहीं मिल रहा है, और बिजनेस और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश ही क्यों हुआ है, जहाँ से वो प्रॉफिट अर्न कर सके। तो वो मैक्सिमम बैंक लोग क्या करते हैं कि अपने फंड्स को यूटिलाइज करते हैं, उसको मैक्सिमाइज करते हैं, उसको फंड्स को यू नो इंक्रीज करते हैं as a profit by giving, uh, loans to others, और उससे सर्टेन परसेंट चार्ज करते हैं वो लोग। तो अब हम बोलेंगे कि <clears throat> मेंटेनिंग Reserve, Reserve का मतलब होता है ना कि retain for the future use, जो चीज़ हम लोग रखते हैं और उसका बाद में काम आता है। तो क्या-क्या चीज़ में काम आ सकता है अगर हम लोग कोई चीज़ को Reserve करते हैं। तो नम-, नंबर वन में होता है to meet unexpected and long term liabilities, ठीक है। अनएक्सपेक्टेड चीज़ हो गया, लाइक क्राइ-, कोई क्राइसिस हो गया, अगर लॉसेज हो गया, तो उस टाइम ये, अ, Reserve काम आता है। और लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज़ का मतलब ये हो गया कि अगर हम लोग कभी लाइक बैंक ने कोई चीज़, अ, you know as a loan, अ, लिया है तो वो बाद में अगर चुकाना चाहता है, बहुत सारा, अ, बाद में वो चुकाना चाहता है लोन वगैरह वो सब, तो उस टाइम वो काम आता है। उसके बाद ये भी Reserve एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कोई भी बैंकिंग एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए। क्यों? क्योंकि ये क्या करता है कि एक helps in maintaining and safeguarding the financial health of a business organization. Financial health या उसका जो फाइनेंशियल हेल्थ को ना सेफ गार्ड करता है, वो एक तरह के स्ट्रेंथ लाता है। तो यहाँ पे कोई भी किसी टाइप्स का बैंक को कोई भी दिक्कत नहीं होता है कि हाँ मेरे पास अब कैश बहुत ही कम हो गया है। Then एक होता है ना कि वो भाग जाए या कुछ, बहुत सारे केसेस आते हैं बैंक से रिलेटेड में। तो यहाँ पे वो अपने ही Reserve रखने के कारण क्या होता है, वो खुद बैंक वो खुद अंदर से मजबूत होता है। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग फॉर एग्जांपल अगर नॉर्मल लाइफ में अगर हम लेते हैं, बैंक का बात छोड़ते हैं, ठीक है, जैसे कि अगर हम लोग हम लोग के पास कैश तो होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, अपने कैशेस को छुटिया के रखते हैं बहुत चीज़ जगह पे। जैसे कि हो गया हमको नौ एक डेली यूजेबल कैश है, जो खाना पीना वो चीज़ में हम लोग उसको यूज़ करते रहते करते रहते हैं, ठीक है। बट एक टाइप का एक कैश भी रखते हैं, जैसे कि अगर मानो कि किसी को अर्जेंट इमरजेंसी हो गया, वो हॉस्पिटल में भरना हो गया, तो उस टाइम क्या होता है, जो हम लोग अर्जेंट कैश जो Reserve करके रखते हैं हम लोग को उस टाइम वो पैसा निकालना होता है। तो वैसे ही बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होता है, उस इंस्टीट्यूशन क्या होता है कि एक टाइप का Reserve रख देता है कि अगर फ्यूचर में अगर कोई क्राइसिस इस टाइप्स का आता है तो वो Reserve उस टाइम वो यूज़ कर सके। And I hope you have understood, and if you have not, then please comment down, and also please like my videos and share to your friends and family.